नॉर्मल dal bati से अलग एकदम नई dal bati की रेसिपी आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ। ये बाटी मैंने गेहूं के आटे से नहीं बनाई है और ना ही इसमें तेल या घी डाला है। एकदम हेल्दी बाटी है और आप इसे डाइट में भी खा सकते हो। मैंने ना ये बाटी मकाई के आटे से बनाई है और खाने में बहुत ही टेस्टी बनती है। और इसके साथ खाने के लिए मैंने उड़द और चने की दाल बनाई है। सबसे पहले बाटी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे दो कप मक्के का आटा लिया है। जो रेडीमेड मार्केट में मिलता है, मैंने वही मकई का आटा यूज़ किया है। अब इसके अंदर हम एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, एक टीस्पून धनिया जीरा डालेंगे, एक टीस्पून अजवाइन को इस तरह क्रश करके डालेंगे। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करेंगे। और अभी सर्दियों की सीज़न में ना बहुत ही अच्छी हरी मेथी मिल रही है, तो मैंने थोड़े से मेथी के पत्ते इसमें डाल दिए हैं और इससे बाटी का टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। अब इसे ना हमें बहुत अच्छे से पहले मिक्स कर लेना है। इसमें हमें कोई भी घी या तेल डालने की ज़रूरत नहीं है, फिर भी हमारी बाटी ना एकदम सॉफ्ट बनेगी। अब इसके अंदर हम थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करेंगे और इसका थोड़ा सा हार्ड डो रेडी करेंगे। राजस्थान में बहुत ही अलग अलग तरीक़ों से बाटी बनाई जाती है, उनमें से एक है ये मकाई की बाटी जो एकदम हेल्दी तरीके से बनती है और इसे बनाने में ज़्यादा झंझट भी नहीं है, बहुत ही जल्दी बन जाती है। मकई की रोटी बनाने से भी ज़्यादा ईजी है मक्के की बाटी बनाना और उड़द और चने की दाल के साथ इसका कॉम्बिनेशन एकदम अच्छा रहता है। अब देखिए बाटी का डो मैंने अच्छे से रेडी कर लिया है। अब इसे थोड़ी देर के लिए ना हम रेस्ट दे देंगे और तब तक हम दाल को उबलने के लिए रख देंगे। तो मैं यहाँ पे कुकर में आधा कप चने की दाल ले रही हूँ और आधा कप उड़द की दाल ले रही हूँ। अब दाल को अच्छे से पहले हमें पानी से धो लेना है। इसके इसके बाद हम इसके अंदर तीन ग्लास पानी और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करके इसे अच्छे से एकदम मैश होने तक बॉईल कर लेना है। तो दाल हमारी एक साइड पे बॉईल हो रही है, तब तक हम ना बाटी बॉईल करने के लिए यहाँ पे एक पानी चढ़ा देते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक पैन लिया है, इसके अंदर मैं दो ग्लास पानी ले रही हूँ। इसके अंदर मैं चुटकी पर हींग डाल रही हूँ और चुटकी पर बेकिंग सोडा ऐड करेंगे। बाटी को ना हमें हल्का सा पहले बॉईल कर लेना है, इसके बाद इसे सेकेंगे। इससे ना बाटी हमारी ज़रा भी कच्ची नहीं रहेगी। तो यहाँ पे हमारा पानी उबल रहा है, तो तब तक हम डो में से बाटी बना लेंगे। तो डो में से हम बड़ी साइज़ की लोई लेंगे और एक बड़ी साइज़ की बाटी बनाएंगे। आपको जैसे भी साइज़ पसंद हो उस हिसाब से आपको बाटी बनानी है। देखिए बिल्कुल इसी तरह से हमें मक्के की बाटी बना लेनी है। अब एक साइड देखिए बाटी के लिए ना पानी भी बॉईल हो गया है। पानी अच्छे से बॉईल हो जाए उसके बाद ही इसके अंदर हम बाटी को बॉईल करने के लिए डालेंगे। तो देखिए मैंने अभी ना डो में से टोटल चार बाटी बना ली है, बाकी की हम बाद में बना लेंगे। तो मैं यहाँ पे अभी चार बाटी इसके अंदर डाल रही हूँ और इसे अच्छे से बॉईल हो जाने देंगे। कम से कम हमें इसे दस मिनट तक बॉईल होने देना है। तो इसे हम ढककर बॉईल हो जाने देंगे। बाटी को बॉईल होते हुए दस मिनट हो गए हैं, तो चलिए इसे ना चेक कर लेते हैं। ये देखिए परफेक्टली हमारी बाटी बॉईल हो गई है। इसे ना पानी से हम बाहर निकाल लेंगे और बाटी को ना हमें थोड़ा सा ड्राई और ठंडा हो जाने देना है, उसके बाद ही इसे हमें सेकना है। हम इसे प्लेट में निकाल के ऐसे ही छोड़ देंगे। और ये देखिए हमारी दाल भी एकदम अच्छे से गल चुकी है। बिल्कुल ऐसे ही हमें दाल को बॉईल करना है। अब इसे मैशर से हम थोड़ा सा मैश कर लेंगे।
अब देखिए बाटी ना अच्छे से एकदम ड्राई हो गई है। अब बाटी को सेकने के लिए मैंने यहाँ पे एक मिट्टी का तवा लिया है। इसके ऊपर ना इस तरह से हम एक जाली वाला स्टैंड रख देंगे और इसके ऊपर मैं चारों बाटी रख रही हूँ। और बाटी के ऊपर ना हमें कोई भी बड़ा बर्तन लेके अच्छे से ढक देना है। तो अगर आपके पास बाटी का कुकर नहीं है ना तो आप इस तरह से बाटी को सेक सकते हैं। अब दाल में तड़का लगाने के लिए मैंने यहाँ पे एक कढ़ाई में तेल गरम कर लिया है। तो मैं यहाँ पे करीब दो से तीन टेबलस्पून जितना तेल ले रही हूँ। तेल गरम होते इसमें एक टीस्पून जीरा डाल देंगे, वन फोर टीस्पून हींग ऐड करेंगे और एक सूखी लाल मिर्च ऐड करेंगे। और अब इसके अंदर 10 से 12 लहसुन की कली और चार हरी मिर्च को मैंने क्रश कर लिया है, वो इसके अंदर डालेंगे। अब इसके अंदर आधा टीस्पून हल्दी पाउडर, एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, एक टीस्पून धनिया जीरा पाउडर और एक टीस्पून किचन किंग मसाला ऐड करेंगे। मसाला को अच्छे से मिक्स करके एक मिनट के लिए सौते कर लेंगे। इसके बाद हमने बॉईल की हुई दाल है वो सारी इसमें ऐड करेंगे। दाल ऐड करके अच्छे से हमें इसे मिक्स कर लेना है। और ये देखिए एकदम सिंपल से तड़के वाली हमारी ये dal bati ki dal रेडी हो गई है। इसमें अच्छा सा कलर लाने के लिए मैं इसमें एक टीस्पून काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड कर रही हूँ। मक्के की बाटी के साथ ये दाल खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। दाल थोड़ी ज़्यादा थी तो मैंने इसे दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लिया है। अब दाल को ढककर बॉईल होने देंगे और तब तक हम बाटी चेक कर लेंगे। तो एक साइड से ये अच्छे से कुक हो गई है तो इसे ना पलटा लेंगे ताकि नीचे की साइड से भी अच्छे से सिक जाएँगी। अब दाल को भी हम चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए दाल अच्छे से बॉईल हो गई है। तो ऊपर से हम बहुत सारा हरा धनिया डाल देंगे। और ये देखिए हमारी एकदम परफेक्ट dal bati ki dal बनके रेडी हो गई है। मक्के की बाटी के साथ ये दाल ना खाने में ज़्यादा टेस्टी लगती है। एक बार इसे बना के ट्राई ज़रूर करना। और ये देखिए हमारी बाटी अभी अच्छे से दोनों साइड से कुक हो गई है। तो बाटी को भी हम निकाल लेंगे और बाकी की बाटियाँ भी इसी तरह से सेक लेनी है। और ये देखिए कितनी परफेक्ट हमारी मक्के की बाटी बनी है। तो दोस्तों आपने भी अगर मक्के की ये बाटी बना के ट्राई नहीं की है तो, तो एक बार बना के ट्राई ज़रूर करें। दाल और बाटी का ये कॉम्बो ना एकदम हेल्दी है क्योंकि हमने इसमें बहुत ही कम ऑयल यूज़ किया है। तो खाने में ये हेल्दी के साथ साथ न्यूट्रिशन से भरपूर भी है। तो सर्दी के सीज़न में ना इसे हफ्ते में एक बार बना के ज़रूर से खाना चाहिए। गर्मा गर्म बाटी के ऊपर बहुत सारा घी डाल के इसे दाल के साथ सर्व करेंगे। आप इसके साथ लहसुन की चटनी और प्याज भी सर्व कर सकते हो। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ कमेंट में यम्मी टाइप ज़रूर कर देना। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर करें। और ऐसे ही मज़ेदार रेसिपीज़ देखने के लिए मुझे Facebook पे फॉलो और यूट्यूब पे सब्सक्राइब ज़रूर से कर लेना। फिर मिलेंगे ऐसे ही Winter Special नई रेसिपी के साथ। Thank you for watching.